Hello friends, welcome back to my channel. दोस्तों, आज जिस film की बात होगी वो एक एपिक हिस्टोरिकल ड्रामा film है। मतलब एक्शन, हिस्ट्री, बायोग्राफी सब कुछ है इसमें। मैं बात कर रही हूँ रिडले स्कॉट की Napoleon movie की। अब आती हूँ इसके स्टोरी डिकोड सेक्शन में। रिडले स्कॉट इतिहास के सबसे प्रभावशाली शख्सियतों में से एक napoleon bonaparte के लाइफ का सिनेमैटिक एक्सप्लोरेशन प्रेजेंट करते हैं। लेकिन सिर्फ इतने से film देखने की दिलचस्पी नहीं बढ़ेगी, उसके लिए थोड़ा डिटेल में डिकोडिंग करना होगा। film napoleon की शुरुआत Marie Antoinette के सर काटने से होती है, जिसे napoleon bonaparte लापरवाही से देखता है। उसे ऐसा लगता है कि जिस सत्ता की तलाश में वो है, उसके लिए Marie Antoinette एक बाधा थी। film में बोनापार्ट के मामूली तोपखाने के कमांडर से लेकर napoleon फर्स्ट फ्रांस के सम्राट बनने तक के सफर को दिखाया गया है। कुछ ही वर्षों में napoleon जनरल पोस्ट पर होकर पूरी दुनिया को जीतने की कैपेसिटी रखता है और 15 वर्षों में वो फ्रांस का सम्राट बन जाता है। napoleon को सत्ता पर काबिज लोग हाई पोजीशन यानी बड़े ओहदे के लायक नहीं समझते हैं, लेकिन वो सिकंदर यानी कि अलेक्जेंडर और सीजर के नक्शे कदम पर चलते हुए अपने सपने को पूरा करता है। ये film napoleon के कैरियर का एक शानदार सफर पेश करती है, लेकिन napoleon के जीवन के ऐसे बहुत सारे पहलुओं को film में नजरअंदाज कर दिया गया है। मतलब सिर्फ एक film में napoleon की लाइफ स्टोरी को दिखा पाना आसान नहीं, फिर भी रिडले स्कॉट ने कोशिश की है। अब कोशिश कैसी है इसके लिए आपको ये film देखनी पड़ेगी। अब आती हूँ मैं एक्टर्स की परफॉर्मेंस और कई टेक्निकल एस्पेक्ट्स पे। film में डायरेक्टर रिडले स्कॉट ने ये बताने की ज़रूरत नहीं समझी कि napoleon कौन है और वो क्या चाहता है। napoleon के बारे में जानना है तो इस film से ज़्यादा जानकारी इंटरनेट पर अवेलेबल है। film की शुरुआत Marie Antoinette के सर काटने से होती है। Marie Antoinette कौन है, उसका सर क्यों काट दिया जाता है? सर काटने से पहले दिखाया गया है कि वहाँ की जनता यानी कि पब्लिक उससे बहुत नफरत करती है, लेकिन इसके पीछे की वजह क्या है ये film में क्लियर नहीं होता है। napoleon ने अपने जीवन में 21 युद्ध लड़े हैं। इस film में 6 युद्ध का मेंशन किया गया है, लेकिन इस film को देखने के बाद ये क्लियर नहीं होता है कि napoleon कोई विशेष लड़ाई क्यों लड़ रहा है या किसी विशेष संधि यानी पर्टिकुलर ट्रीटी पर सिग्नेचर क्यों कर रहा है।
Film में युद्ध के सीन काफी शानदार है, लेकिन film के ज्यादातर सीन्स को बर्फीले और धुंध में ऐसे शूट किया गया है कि पता ही नहीं चलता है कि कौन जीत रहा है और क्यों। इतना ही नहीं, स्क्रीन पर लिखे कैप्शन से पता चलता है कि कौन डायलॉग बोल रहा है। युद्ध के मैदान से अचानक napoleon को गिरजाघर यानी कि चर्च और महलों में दिखा दिया जाता है। Film को देखने के बाद ऐसा लगता है कि इस film की शूटिंग डॉक्यूमेंट्री फॉर्मेट में हुई है और सभी सीन्स को जोड़कर नरेटर यानी सूत्रधार के माध्यम से कहानी आगे बढ़ा दी गई हो। Film के सीन्स का आपस में तालमेल नहीं दिखता है। Film की कहानी शुरू से लेकर अंत तक भटकती सी लगती है। एक्टर joaquinphoenix ने napoleon के किरदार में एक शानदार परफॉर्मेंस दिया है, जिसमें युद्ध के मैदान से लेकर क्वीन जोसेफिन के साथ कॉम्प्लेक्स रिलेशनशिप को दिखाया गया है। क्वीन जोसेफिन के किरदार में वनीसा किर्बे अपना इम्पैक्ट छोड़ती है। फ्रेंच रेवोल्यूशन के पॉलिटिशियन के रोल में ताहर रहीम, आर्थर वलेस के रोल में रूपर्ट एवरेट, फ्रेंच इन्वेजन के कमांडर के रोल में मार्क बोनर का काम नोटेबल रहा। Film के राइटर डेविड स्कार्पा ने napoleon के लाइफ के लगभग 30 वर्षों को film में दिखाया है। ये film फ्रेंच लीडर के पर्सनल और हिस्टोरिकल दोनों पहलुओं के बारे में है, लेकिन film देखने के बाद ऐसे बहुत सारे सवाल अधूरे रह जाते हैं जिसे film के डायरेक्टर रिडले स्कॉट पूरा नहीं कर पाए। दो घंटे 40 मिनट की film में napoleon की पूरी लाइफ जर्नी को दिखाना मुश्किल है, लेकिन film की शुरुआत में napoleon के कैरेक्टर को ऐसे पेश किए जाने की ज़रूरत थी कि ऑडियंस समझ सके कि napoleon का कैरेक्टर क्या है। इस film को देखने का तभी मजा है जब आप napoleon के कैरेक्टर के बारे में पहले से पढ़ लें, फिर film देखें। Film की सबसे अच्छी बात है film की सिनेमेटोग्राफी। सिनेमेटोग्राफर डेरियस वॉल्स्की ने युद्ध के सीन्स को बहुत ही शानदार तरीके से फिल्माया है। ड्यूरेशन 157 मिनट। 14 नवंबर 2023 को सल प्लेयल पेरिस में रिलीज हुई। 22 नवंबर 2023 को United States and United Kingdom में रिलीज हुई। 24 नवंबर 2023 से इंडिया में हिंदी एंड इंग्लिश लैंग्वेज में रिलीज हुई। अब आती हूँ मैं फाइनल सेक्शन में, मतलब आपको ये film देखनी चाहिए या नहीं देखनी चाहिए। माय वर्डिक्ट, joaquinphoenix और वेनेसा किर्बे की एंगेजिंग परफॉर्मेंस के बावजूद इसमें बारीकियों और गहराई का अभाव है।
मतलब अगर napoleon के बारे में पहले से अच्छी नॉलेज है तो फिर ये film समझ में भी आएगी और एंटरटेनिंग लगेगी। अदरवाइज इस film को स्किप करें, पहले napoleon को पढ़ें, फिर इस एपिक film को देखने का प्लान करें। Thank you. तो मैं यहीं पे इस वीडियो को एंड करूंगी, मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखें और वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।